हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gurumantra institute पर। आज का ये वीडियो, ये देखिएगा, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये जो वीडियो है आपका ट्वेल्थ, अरे ये क्या गड़बड़ कर रहा है, ये देखिएगा, आज तो पसीना भी नहीं आ रहा है हमारा, पहले से ही शुरुआत से ही गड़बड़ कर रहा है। चलिए देखिए, तो आज का ये जो वीडियो है ट्वेल्थ क्लास का रहेगा। ट्वेल्थ में हमारा फिजिक्स चल रही थी, तो फिजिक्स का ही ये वीडियो लेसन नंबर थ्री। और आज मैं आपको वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है वैद्युत सेल का विद्युत वाहक बल, यानी कि सेल का विद्युत वाहक बल, इसको करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट है। ये सेल का विद्युत वाहक बल, इसकी परिभाषा प्लस इस पर न्यूमेरिकल, ठीक है, परिभाषा और कभी-कभी न्यूमेरिकल्स भी आता है, तो वेरी इंपॉर्टेंट करके इसको सीखते हैं। चलिए, सेल का विद्युत वाहक बल को पहले मैं आपको यहाँ पर समझाऊँगा। ये देखिएगा, ये यहाँ पर सेल बना हुआ है, पहले इस सेल को समझो। सेल के बारे में इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया जिसमें वैद्युत सेल के बारे में सारी जानकारी मैंने आपको दी थी। अब देखिएगा, ये यहाँ पर सेल है। सेल में क्या होता है कि एक द्रव भरा रहता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, ये द्रव भरा है इसमें। आ, ये देखिएगा, थोड़ा सा इसको पहले रफ करता हूं मैं, जब अच्छे से लिख देता हूं। इसमें ये क्या है, ये एक आपका द्रव भरा हुआ है जिसको मैं नाम देता हूं वैद्युत अपघट्य। ये क्या होता है, वैद्युत अपघट्य होता है। अब वैद्युत अपघट्य में होता क्या है कि इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह के आयन पाए जाते हैं। जब इसमें ये वैद्युत अपघट्य इसमें भरा हुआ है एक बर्तन में, जैसे कि ये आपका एक क्या है, पात्र है, इस पात्र में इसमें क्या करा मैंने, वैद्युत अपघट्य भर दिया, जिसमें पहले से ही क्या उपस्थित है, आयन, इसमें धनायन और ऋणायन उपस्थित है। ओके, अब जैसे ही इसमें मैं धातु की छड़ें, ये क्या है, धातु की छड़ें हैं, ठीक है, धातु की क्या है ये छड़ें। जब दो अलग-अलग धातु हैं, ये ये धातु अलग है और ये धातु अलग है, दो अलग-अलग भिन्न-भिन्न धातु की दो छड़ें इसमें डुबाते हैं तो धनायन एक छड़ पर और ऋणायन एक छड़ पर चले जाते हैं। जैसे कि ये नेगेटिव छड़ें हैं तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आ जाएँगे, इस पर पॉजिटिव चार्ज इस पर इकट्ठा हो जाता है, और ये पॉजिटिव प्लेट है तो इस पर नेगेटिव आयन इस पर आ जाते हैं। तो जो जिस प्लेट पर नेगेटिव आयन आकर आते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, कैथोड बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि वो पॉजिटिव छड़ होगी। और एक छड़ कैसी नेगेटिव हो जाती है जिसको मैं एनोड बोलता हूं। बात समझ में आ गई। अब इसमें मैंने क्या करा, इसको तार द्वारा जब मैं इसमें जोड़ दूँगा एक बल्ब को, तो बल्ब क्या होने लगेगा, प्रकाशित होने लगेगा, अर्थात बल्ब जलने लगेगा। तो इसमें क्या होगा, इसमें जैसे धन आवेशित थे, क्या होगा, यहाँ से वैद्युत धारा इस तरह से इसमें धारा चलने लगेगी, ऐसे धारा जाएगी। धारा जाने का मतलब यह है कि इस पर क्या आएगा, जो इलेक्ट्रॉन है इस तरह से मूव करेगा, यानी कि परिपथ के बाहर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव सिरे से पॉजिटिव सिरे की ओर चलता है और परिपथ के अंदर इलेक्ट्रॉन धन प्लेट से ऋण प्लेट की ओर चलता है इलेक्ट्रॉन, इस तरह से इसमें चलेगा। तो इलेक्ट्रॉन इस तरह से मूव करेगा, ओके, इस तरह से आगे, इस तरीके से यहाँ से ये चलेगा और ऐसे घूमेगा, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन को ऊपर, यानी ये क्या है यहाँ पर देखिएगा, अब इसका मतलब पहले यहाँ से समझिएगा, सारा कुछ समझ में आ गया आपको। अब यहाँ से ये वैद्युत सेल आपको अच्छे से समझ में आ गया। अब यहाँ से समझिएगा, अब हमारे पास क्या है, आवेश है, बात समझिएगा, हमारे पास क्या है, आवेश है। ये इसका, ये जो ऊपर वाला जो परिपथ है, इसको मैं बोलूँगा बाह्य परिपथ, बाह्य, ये होगा बाह्य परिपथ। और इसके जो अंदर का ये वाला जो परिपथ है, इसको बोलूँगा मैं आंतरिक परिपथ। क्या बोलूँगा, आंतरिक परिपथ, ठीक है। ये आपका, इसको मैं ई एक्स टी एक्सटर्नल परिपथ होगा, ये I N T internal परिपथ होगा, ठीक है। अब ये समझ लीजिए कोई आवेश है, मान लीजिए क्यू कूलाम आवेश है, वो यहाँ से चलेगा, क्यू कूलाम आवेश यहाँ से चला, इस तरह से यहाँ से घूमा, ये क्यू कूलाम आवेश यहाँ पहुँचा और यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर आया और यहाँ से ये फिर इधर की ओर चलेगा, क्यू कूलाम आवेश इस तरीके से पूरा मूव करेगा। तो इसको एक चक्कर लगाने में कुछ तो कार्य करना पड़ रहा होगा, ये सेल द्वारा ये कार्य किया जा रहा है, अर्थात यहाँ पर इस आवेश को सेल द्वारा ऊर्जा दी जा रही है, तभी तो ये पूरे में फ्लो हो रहा है, तभी तो यहाँ पर वैद्युत धारा बह रही है। तो वही कार्य इस सेल का विद्युत वाहक बल कहलाता है। बात समझ में आ गई? यानी कि जो अब यहाँ पर आवेश, यानी कि एकांक आवेश को सेल सहित, यानी कि ये सेल नीचे का सेल सहित पूरे परिपथ में प्रवाहित करने में जो कार्य किया जाता है उसी को हम सेल का विद्युत वाहक बल कहते हैं। तो विद्युत वाहक बल आपको समझ में आ गया कि विद्युत वाहक बल होता क्या है। अब देखिए यहाँ पर परिभाषा लिखी हुई है कि विद्युत परिपथ में, देखिए इसको काट दीजिएगा, विद्युत परिपथ में आवेश का प्रवाह लगातार बनाए रखने के लिए सेल को कुछ कार्य करना पड़ता है, यही कार्य सेल का विद्युत वाहक बल कहलाता है। बात समझ में आ गई? ठीक है कि यानी कि सेल में विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हैं हम, तो उसमें सेल द्वारा कुछ कार्य करना पड़ेगा। या फिर आपका स्टैंडर्ड परिभाषा यह है, देखिए क्या है कि एकांक आवेश को सेल सहित पूरे परिपथ में प्रवाहित करने में सेल द्वारा किया गया कार्य सेल का विद्युत वाहक बल कहलाता है। या एक और स्टैंडर्ड परिभाषा, जो किया गया कार्य है, इसका मतलब एकांक आवेश को सेल सहित पूरे परिपथ में प्रवाहित करने में सेल द्वारा दी गई ऊर्जा, यानी सेल से कुछ ना कुछ ऊर्जा दी जाएगी तभी तो देखिएगा इस पूरे परिपथ में, यानी कि सेल सहित पूरे परिपथ में इस तरीके से जब आवेश घूमेगा, प्रवाहित होगा, तो कुछ तो कार्य करना पड़ेगा, तो उसी को हम विद्युत वाहक बल कहते हैं। तो माना यहाँ से देखिएगा, अब मैं यहाँ पे पहले तो इसको इस पूरे चीज़ को मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इस तरह से, चलो इसको नहीं, आ, इस चीज़ को मिटाते हैं पहले, ताकि ये तो हमारा काम आएगा, ठीक है, ये हो गया। अब ध्यान से देखिएगा, मैं मान के चल रहा हूँ यहाँ पर कि माना किसी परिपथ में Q आवेश को प्रवाहित करने में W कार्य किया जा रहा है, सेल द्वारा W कार्य किया जा रहा है, तो सेल का विद्युत वाहक बल, इसको मैं E से प्रदर्शित करूँगा तो W अपॉन Q ये फॉर्मूला हो जाएगा। हम्म, चुप रहे। तो माना, तो देखिएगा, तो विद्युत वाहक बल का फॉर्मूला कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा, E बराबर W अपॉन Q। मात्रक क्या बनेगा देखिएगा, W क्या है आपका कार्य है, कार्य का मात्रक जूल, तो इसका मात्रक कितना हो जाएगा जूल प्रति, और ये Q, Q क्या है आवेश, आवेश का मात्रक कूलाम, जूल प्रति कूलाम, या इसको हम बोलते हैं वोल्ट। अब नीचे आ जाते हैं, विमीय सूत्र इसका M L square T minus दो, टी माइनस तीन और ए की पावर माइनस वन। राशि कैसी है भैया, अदिश राशि है ये, बात समझ में आ गई। अब ऐसे ही यहाँ पर एक वोल्ट की परिभाषा, यहाँ से एक वोल्ट की परिभाषा हम यहीं से बनाएँगे, क्योंकि हमारे पास E बराबर फॉर्मूला W अपॉन Q है। ओके, अब हम इसका मतलब ये है W का मात्रक क्या है कि जूल और आवेश यानी कि ये Q का मात्रक क्या है कूलाम, और इसी को हम क्या बोलते हैं वोल्ट कह रहे हैं। इसका मतलब यहाँ पर मैं एक लगाऊँ, यहाँ पर भी एक लगा सकता हूँ, यहाँ पर भी एक लगा सकता हूँ। इसका मतलब ये हो गया कि यदि किसी परिपथ में एक कूलाम आवेश को सेल सहित पूरे परिपथ में प्रवाहित करने पर एक जूल कार्य प्राप्त हो तो उस सेल का विद्युत वाहक बल एक वोल्ट होगा। तो यहीं से परिभाषा बनती है, क्योंकि ये जो वोल्ट है ना, यही आपका जूल प्रति कूलाम के बराबर है। तो यहीं पर मैं एक लगा दूँगा, यहाँ पर एक लगा दूँगा, ये एक हो जाएगा। ये क्या है, ये कार्य है। ये क्या है, ये है आपका आवेश। यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर ये आवेश आ रहा है इतना, और ये आपका विद्युत वाहक बल, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया, आप परिभाषा देखिएगा, यदि सेल द्वारा किसी परिपथ में एक कूलाम आवेश को प्रवाहित करने में किया गया कार्य एक जूल हो तो उस सेल का विद्युत वाहक बल एक वोल्ट होगा। नोट नंबर एक, सेल के भीतर आवेश ऋण आवेश से धनावेश की ओर बहता है और सेल के भीतर सेल के भीतर, और ये भी सेल के भीतर की बात कर रहे हैं, सेल के ये बाहर होना चाहिए, यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है, एक भीतर और एक बाहर, ठीक है। चलो ये तो सेल के बारे में हम पहले ही पढ़ा चुके हैं, तो इसको अब यहाँ पर करने की कोई जरूरत नहीं है। सीधे सीधे अब आते हैं हम टर्मिनल विभवांतर पर। यहाँ पर बात वही है, यहाँ पर क्या था कि आवेश को सेल सहित पूरे परिपथ में प्रवाहित किया जा रहा था। अब मान लीजिए आवेश को मैं यहाँ पर एक बिंदु ले ले रहा हूँ, सेल का एक बिंदु ये ले ले रहा हूँ बी, तो ए बिंदु से बी बिंदु तक, तो किसी परिपथ के किसी एकांक आवेश को किसी परिपथ के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक प्रवाहित करने में किया गया कार्य आपका इन दोनों बिंदुओं के बीच विभवांतर कहलाता है, विभव में अंतर। तो बात वही है, किसी परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच एकांक आवेश को प्रवाहित करने में सेल द्वारा किया गया कार्य उन बिंदुओं के बीच टर्मिनल विभवांतर कहलाता है। मान लीजिए मेरे पास ये ए बिंदु है और ये मेरे पास बी बिंदु है, और मैं एक आवेश को यानी क्यू आवेश को इस ए बिंदु से बी बिंदु तक ले जा रहा हूं, तो किया गया कार्य यहाँ से यहाँ तक जो किया गया कार्य है उसमें मैं इस आवेश का भाग कर दूंगा तो वो ए और बी के बीच विभवांतर निकल आएगा। इसे बी से प्रदर्शित करते हैं। या एकांक आवेश को किसी परिपथ के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक प्रवाहित करने में किया गया कार्य उन बिंदुओं के बीच टर्मिनल विभवांतर कहलाता है। तो यहाँ पर सूत्र भी ये बन जाएगा। सूत्र क्या बनेगा, माना क्यू कूलाम आवेश को किन्हीं दो बिंदुओं के बीच प्रवाहित करने में किया गया कार्य डब्ल्यू है, तो उनके बीच टर्मिनल विभवांतर, बात वही है कि ये ए बिंदु है, ये आपका बी बिंदु है, यहाँ तक मैं क्यू आवेश को लेकर जा रहा हूं तो ए बी कार्य करना पड़ रहा है, तो इनके बीच ए और बी के बीच जो विभवांतर होगा डब्ल्यू अपॉन क्यू इस तरीके से आ जाएगा। इसका मात्रक वही पुराने वो जैसा बनेगा, क्योंकि मात्रक क्या है, मात्रक वही जूल प्रति कूलाम हो जाएगा, या हम इसी को वोल्ट बोलते हैं, ठीक है। यहीं से ये विमीय सूत्र, विमीय सूत्र भी वही रहेगा, M L square T minus तीन ए माइनस एक, ये आपका विमीय सूत्र हो गया। राशि कौन सी है भाई, राशि, राशि भी आप लिख दोगे, राशि कौन सी है, अदिश, राशि कौन सी है, अदिश। ओके चलिएगा, तो ये हो गया। अब आता है सेल का आंतरिक प्रतिरोध। भाई सेल के अंदर क्या था, यहाँ से देखिएगा, मैं इसको कॉपी करके ले आ रहा हूं, इसको मैं नीचे लेके आ जा रहा हूं।
ये देखिए, अभी मैंने आपको सिखाया क्या कि ये सेल है, सेल के अंदर यहाँ पे क्या भरा हुआ है, वैद्युत अपघट्य भरा हुआ है। अब आवेश क्या है, यहाँ से चलेगा, ये आवेश यहाँ से चलेगा, इस तरीके से घूमेगा, ठीक है, ऐसे, तभी तो नीचे तक आएगा, और फिर यहाँ से अंदर इसमें इस तरीके से चलेगा आवेश ये। तो ये जो वैद्युत अपघट्य है, इस आवेश को प्रवाहित होने में कुछ ना कुछ तो प्रतिरोध यानी अवरोध लगाएगा। जो अवरोध लगाएगा तो वही अवरोध आपका क्या कहलाएगा, आंतरिक प्रतिरोध। तो सेल के भीतर विद्युत अपघट्य द्वारा विद्युत धारा के मार्ग में लगाया गया अवरोध सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहलाता है। इस, इसको स्मॉल are से प्रदर्शित करते हैं। बात समझ में आ गई? अब सेल के आंतरिक प्रतिरोध की निर्भरता क्या है भाई? सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है प्लेटों के बीच की दूरी के अनुक्रमानुपाती होता है। भाई जितनी ज्यादा दूरी होगी उतना ज्यादा आंतरिक प्रतिरोध होगा, क्योंकि वो उतना ही ज्यादा, भाई जितना ज्यादा दूरी होगी उतना ही ज्यादा उसमें क्या डालेगा, वो रुकावट पैदा करेगा। सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है भाई वो विद्युत अपघट्य प्लेटों के बीच के पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ से वेरी इंपॉर्टेंट एक डेरिवेशन आ जाता है, ये डेरिवेशन है वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। यहाँ से एक सवाल 100% एक सवाल आपके बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेगा। बोर्ड के लिए 100% यहाँ से एक न्यूमेरिकल्स आएगा भाई। मैं क्या बोल रहा हूँ, सात सेट यूपी बोर्ड में बनते हैं तो एक सवाल इससे जरूर आएगा। क्या है, सेल का टर्मिनल विभवांतर यानी बी, सेल का विद्युत वाहक बल यानी ई और सेल का आंतरिक प्रतिरोध आर में संबंध। ठीक है, तो यहाँ से मैं चित्र को ऊपर से नीचे ले आ रहा हूँ। ये से, आहा, इसको सीधे सीधे हम यहाँ पर कर दें डिलीट, ये आ गया। यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे, मैंने अभी आपको क्या बताया है। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा, ये मेरे पास में क्या है, ऊपर, ये जो ऊपर का था मैंने क्या बताया था, ये है आपका बाह्य परिपथ। ये क्या बताया था मैंने, बाह्य परिपथ बताया था। और नीचे का जहाँ पर आपका वैद्युत अपघट्य है, ये आपका है आंतरिक परिपथ। ठीक है, अब ध्यान से समझिएगा, पहले मैंने माना कि यहाँ से कुछ क्यू आवेश इस तरीके से इसमें फ्लो हुआ ऊपर से नीचे तक, तो सेल द्वारा किया गया कार्य है, तो लिख देंगे माना क्यू कूलाम आवेश, क्यू कूलाम आवेश सेल सहित, सेल सहित संपूर्ण परिपथ में, संपूर्ण परिपथ में प्रवाहित होने पर सेल द्वारा डब्ल्यू कार्य किया जाए, डब्ल्यू कार्य किया जाता है। तो देखिएगा, ध्यान से समझेंगे यहाँ पर कि क्यू कूलाम आवेश को सेल सहित संपूर्ण परिपथ में प्रवाहित होने पर या प्रवाहित करने पर सेल द्वारा जो किया गया कार्य डब्ल्यू है, तब क्या हो जाएगा भाई? और सेल द्वारा पूरे परिपथ में किया गया कार्य तो ये फॉर्मूला क्या था? ई बराबर फॉर्मूला अभी अभी हमने पढ़ा था, डब्ल्यू अपॉन क्यू था, ठीक है, विद्युत वाहक बल वाला। भाई सेल सहित संपूर्ण परिपथ में किसी आवेश को प्रवाहित करते हैं तो विद्युत वाहक बल कहलाता है, तो ई बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू। तो डब्ल्यू बराबर क्या हो जाएगा? ई इंटू क्यू हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा नहीं हो जाएगा। और ये क्यू का फॉर्मूला होता है, क्यू का फॉर्मूला क्या होता है? क्यू का फॉर्मूला होता है, क्योंकि हम जानते हैं क्यू बराबर फॉर्मूला होता है I T, तो ये कितना हो जाएगा? ई आई टी हो जाएगा। ये समीकरण एक। तो सेल द्वारा संपूर्ण परिपथ में किया गया कार्य डब्ल्यू बराबर ई I T आ गया। अब सेल के बाहरी परिपथ की मैं बात करूँगा, यहाँ से देखिएगा, ये जो है आपका सेल का जो बाहरी परिपथ है ना, ये वाला सेल के बाहर वाले की मैं बात करूँगा, तो यहाँ से देखिएगा, सेल के बाह्य परिपथ, या आप ऐसे लिखिएगा, सेल के मत लिखिए, सीधे सीधे लिखो, बाह्य परिपथ के लिए सेल द्वारा किया गया कार्य, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा, मैं निकाल रहा हूँ क्योंकि बाहरी परिपथ का कार्य निकाल रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान से समझिएगा। ये जब मैं कार्य निकालूँगा तो बाहरी परिपथ के लिए जो किया गया कार्य, तो W बराबर क्या हो जाएगा फॉर्मूला, W बराबर, अभी अभी मैंने आपको बताया था कि सेल के बाहरी परिपथ में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो किया गया कार्य है, या उनके बीच का जो एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो किया गया कार्य, वो विभवांतर कहलाता है उन बिंदुओं के बीच। तो यहाँ से यहाँ तक जो बाहर का जो किया गया कार्य है वो विभवांतर के रूप में स्टोर होगा। तो यहाँ पर क्या लिया जाएगा, तो विभवांतर का हम इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि V बराबर W अपॉन Q होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, V इंटू Q हो जाएगा। और Q बराबर फॉर्मूला आपको पता ही है I T, तो ये V I T हो जाएगा और यहाँ पे लगाएँगे हम ई एक्स टी। ठीक है, कैसे लगाएँगे देखिएगा, मैं यहाँ पर इसको रब करके आपको लिखने का प्रयास करूँगा, समझाने का प्रयास करता हूं। यहाँ पे ये हो जाएगा डब्ल्यू ई एक्स टी। ऐसा क्योंकि बाह्य कार्य निकाल रहा हूं मैं, तो ये V इंटू क्यू हो जाएगा, तो ई एक्स टी, तो ये कितना हो जाएगा V और Q की जगह पर I T। ये समीकरण दो हो जाएगा। ये सेल के बाहर का कार्य निकल आया और अब सेल के अंदर का कार्य निकालूंगा मैं, अंदर का कार्य कितना हो जाएगा, तो सेल के आंतरिक परिपथ के लिए, आंतरिक परिपथ के लिए सेल द्वारा किया गया कार्य, तो वो कितना डब्ल्यू I N T यानी कि डब्ल्यू इंटरनल, तो वो कितना हो जाएगा देखिएगा ध्यान से, सेल के अंदर जो किया गया कार्य है तो वो क्या है देखिएगा, सेल के अंदर आंतरिक प्रतिरोध होगा, तो आंतरिक इसके लिए बाकी वही फॉर्मूला तो वही रहेगा V इंटू क्यू, इसके अंदर V इंटू क्यू ही रहेगा फॉर्मूला, लेकिन यहां पर हम V बराबर क्या लेंगे, V बराबर अब यहां पर I और स्मॉल r लेंगे, क्योंकि स्मॉल r, जहां स्मॉल r क्या है, आंतरिक प्रतिरोध है, क्योंकि सेल का आंतरिक प्रतिरोध होगा। सेल का जब आंतरिक प्रतिरोध होगा तो सेल का जो विद्युत अपघट्य है उसके अंदर जो प्रतिरोध है तो उसके अंदर भी कुछ ना कुछ विभव होगा, तो वो स्मॉल I R होगा इनटू और Q बराबर I T हो जाएगा। ये Q बराबर तो I T है, लेकिन V बराबर, क्योंकि आंतरिक प्रतिरोध, सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है यानी कि सेल का जो विद्युत अपघट्य है उसके अंदर भी तो कुछ ना कुछ करंट फ्लो होगा, उसके अंदर का ये प्रतिरोध है, आंतरिक प्रतिरोध, तो I R, तो ये कितना हो जाएगा I square R T, I की और इस, इस आई की इस आई में मल्टीप्लाई हो जाएगी तो आई स्क्वायर आर टी, तो ये डब्ल्यू I N T आ जाएगा, डब्ल्यू इंटरनल आ गया। ये समीकरण तीन। यहां पर आपको दिखाई दिया कि हमने जो टोटल कार्य निकला था ई I T आया, जो बाहर का कार्य इतना और अंदर का कार्य इतना, तो हम बोल सकते हैं अतः, अतः, अतः हम कह सकते हैं कि सेल द्वारा जो किया गया कुल कार्य है वो आंतरिक और बाह्य कार्य के योग के बराबर होगा। अतः हम आ, इसको छोड़ो, इसको तो हम बोल ही चुके हैं, आता है, अतः क्या हो जाएगा, जो W बराबर W बराबर क्या हो जाएगा, W E X T, W बाह्य प्लस W I N T के बराबर होगा। यानी कि सेल का ये जो टोटल कार्य है, हमने क्या निकाला था कि आवेश को सेल सहित पूरे परिपथ में जो किया गया कार्य है वो सेल के बाहर परिपथ को प्रवाहित करने में किया गया कार्य और सेल के अंदर प्रवाहित करने में किया गया कार्य, इन दोनों को अलग अलग निकालने तो टोटल कार्य निकल जाएगा, तो वो टोटल के बराबर होगा। तो हमारा क्या है, ये आंतरिक यानी बाह्य कार्य, बाह्य परिपथ में जो करा किया गया कार्य और अंदर जो किया गया कार्य, तो वो टोटल कार्य के बराबर होगा। टोटल कार्य कितना आया है, समीकरण एक से ये आया है ई I T, और ये वाला कार्य कितना आया है, वी आई टी आया है, और ये वाला कार्य कितना आया है, आई स्क्वायर आर टी आया है। देख लीजिए, चेक कर लीजिए, समीकरण एक वाला जो कार्य था वो ई I T, समीकरण दो वाला वी आई टी और समीकरण तीन वाला आई स्क्वायर आर टी। ये अब इसमें से मैं I T common ले लूंगा, तो ये देखिएगा ये है आपका ई I T है। अब इसी में से मैं I T common ले लूं तो यहां से वी बचेगा प्लस, यहां से आई चला गया तो यहाँ पर एक आई बचेगा क्योंकि स्क्वायर है, ये टी चला गया तो यहाँ पर आर बचेगा, ये बचेगा आपका, और इससे इससे ये आपका कट जाएगा, तो ई बराबर ये कितना हो जाएगा, V plus I R, V plus small I R, ये निकल आया। यही सूत्र है भाई। या यहां से जब हम V निकालते हैं तो E minus small I R आता है। इस पर आधारित न्यूमेरिकल्स भी मैं कराऊंगा, चिंता नहीं करनी है, टेंशन नहीं लेना है। ये आ गया, ठीक है। और यहीं से, यहीं से आप स्मॉल are की वैल्यू भी निकाल सकते हो। स्मॉल are की वैल्यू कैसे निकलेगी, यहीं से देखिएगा, इसी फॉर्मूले में यदि मैं E माइनस we कर दूं, यहां पर I R बचेगा, तो यहां से यदि मैं आर की वैल्यू निकालूं तो E minus V upon small I इस तरीके से आ जाएगा। तो यहां से तीनों चीज, यदि सेल के विद्युत वाहक बल की बात करें तो ये, सेल का विभवांतर पूछे तो ये, और सेल का आंतरिक प्रतिरोध पूछे तो ये, और यही संबंध है। संबंध का मतलब यही आपका ई, वी और स्मॉल are में संबंध है, यानी कि सेल के विद्युत वाहक बल, सेल के विभवांतर और आंतरिक प्रतिरोध में यही संबंध होता है। तो ये डेरिवेशन आपको अच्छे से समझ में आ गया है तो बताइएगा, कमेंट करके बताइएगा। इस पर आधारित न्यूमेरिकल्स भी मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। ये कल कराएंगे न्यूमेरिकल्स, पहले यहाँ पर करिएगा, पहले न्यूमेरिकल्स का पहले थ्योरी थ्योरी करा दे रहा हूं, फिर उसके बाद न्यूमेरिकल्स वगैरह तो करा ही देंगे एक साथ, ठीक है। चलिए, या फिर मैं न्यूमेरिकल्स कमेंट करके बताइएगा, पहले न्यूमेरिकल्स करा दूं इसमें एक दो, या फिर थ्योरी कराऊं, ठीक है। तो ये डेरिवेशन आपको समझ में आया है तो लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है।